हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे, घर में होंगे और स्वस्थ होंगे। आज का टॉपिक आप लोग के लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है और आई होप आप लोग के लिए बहुत ही यूज़फुल होने वाला है, क्योंकि आज मैं आप लोग के लिए बताने वाली हूँ कुछ ऐसे छोटे छोटे पॉइंट्स, जैसे कि आपको पता है कि कोविड की तीसरी लहर आ चुकी है, जिसमें अब सबसे ज़्यादा इफ़ेक्ट बच्चे हो रहे हैं। तो कुछ ऐसे छोटे छोटे पॉइंट्स मैं आप लोग के शेयर करूँगी, बताना चाहती हूँ, जो मेरा खुद का अपना एक्सपीरियंस है, जिससे आप अपने बच्चों को इस कोविड की तीसरी लहर से दूर रख सकते हैं और आप इनको बचा सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड, बिना देरी के स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट पॉइंट है वैक्सीनेशन। जी हाँ, वैक्सीनेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। खैर अभी बच्चों को वैक्सीनेशन नहीं लग रहा है, बच्चों का ट्रायल चल रहा है, बट एटीन प्लस से लेके सिक्सटी या सेवेंटी तक के जितने भी एज के हैं सबको वैक्सीनेशन लग रहा है। तो प्लीज़ आप लोग वैक्सीनेशन ज़रूर लगवाएं, क्योंकि अगर आप वैक्सीनेशन नहीं लगवाएंगे तो आपके थ्रू आपके बच्चे इफेक्ट ज़रूर होंगे, क्योंकि बच्चे फ़िलहाल स्कूल नहीं खुला है तो बच्चे बाहर नहीं जा रहे हैं। आप जो इन्फेक्शन लेके आएंगे घर में, आपके थ्रू ही बच्चों को हो सकता है। तो प्लीज़ आप लोग वैक्सीनेशन ज़रूर से ज़रूर। नेक्स्ट पॉइंट है, बच्चों के अंदर अगर आपको कोई भी सिम्टम लगे कि जैसे लूज मोशन हो रहा है या बच्चे को फीवर हो रहा है या वोमिटिंग हो रही है, एनीथिंग, कोई भी सिम्टम लगे कि बच्चों के अंदर है, तो प्लीज़ उनको सबसे पहले डॉक्टर से कंसल्ट करें। अपना ट्रीटमेंट उनको बिल्कुल भी ना दे, क्योंकि जब तक आप अपना दो दिन चार दिन हफ्ता में भी आप लगा सकते हैं अपने ट्रीटमेंट में, उसके बाद नहीं आराम होगा तो आप उनको डॉक्टर के पास ले जाएंगे, तो मे बी क्या पता तब तक बहुत लेट हो जाए आपको ले जाने में। इसलिए प्लीज़ कोई भी सिम्टम दिखे बच्चों के अंदर, डेफिनेटली उनको फटाफट डॉक्टर से कंसल्ट करें, अपना ट्रीटमेंट बिल्कुल भी ना दें। नेक्स्ट पॉइंट है ट्रैवलिंग। जी हाँ, बच्चों को ट्रैवलिंग कराने से बिल्कुल बचाएं, उनको ट्रैवलिंग पे आप ना लेके जाएं। वैसे तो बच्चों को घर से बाहर भी ना निकालें, बट अगर बहुत ज़्यादा मजबूरी है आपको बच्चों को लेके जाना है ट्रैवलिंग के लिए, तो उनके साथ उनकी कुछ ज़रूरतें सामान जैसे gloves, sanitizer, goggles, cap, full sleeves के कपड़े एंड मास्क ज़रूर उनको वेयर करा के तभी आप उनको ट्रैवलिंग के लिए लेके जाएं। नेक्स्ट पॉइंट है इम्यूनिटी लेवल। जी हाँ, बच्चों का इम्यूनिटी लेवल बढ़ाना बहुत ही ज़रूरी है। तो आप क्या-क्या बच्चों को दें जिससे आप अपने बच्चों का इम्यूनिटी लेवल बढ़ा सकते हैं। उनको आप मार्केट का च्यवनप्राश भी दे सकते हैं, उनको काढ़ा पिलाने की हैबिट डालिए। दूध जब भी दें उसमें हल्का सा हल्दी डाल के दीजिए। हल्दी बच्चों की इम्यूनिटी पावर बहुत ही बढ़ाती है। बच्चों का क्या है, बड़ों का भी इम्यूनिटी पावर वो बहुत बढ़ाती है। और बच्चे के खाने में प्रोटीन की मात्रा ज़्यादा बढ़ाएं, कैल्शियम की चीज़ें ज़्यादा दें और विटामिन सी का लेवल भी बढ़ाएँ और बच्चों को हाइड्रेट ज़रूर करें, उनको लिक्विड वाली चीज़ें ज़रूर से दें, नींबू पानी दे सकते हैं आप उनको, नारियल पानी दे सकते हैं या ग्लूकॉन डी वाटर दे सकते हैं, बट बच्चों को पानी की मात्रा ज़्यादा दें और उनको ग्रीन वेजिटेबल्स, हरी सब्जियाँ ज़रूर दीजिए। स्पिनच स्पिनच भी हमारे इम्यूनिटी लेवल को बहुत ज़्यादा बढ़ाता है बच्चों को। उनको ड्राई फ्रूट दें, ड्राई फ्रूट में बादाम उनको ज़्यादा दें, बादाम और किशमिश की मात्रा ज़्यादा बढ़ाएं। किशमिश भी हमारे इम्यूनिटी लेवल को बढ़ाता है, तो आप इन सब के थ्रू अपने बच्चों का इम्यूनिटी लेवल बढ़ा सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है फिजिकल एक्टिविटी। बच्चों का फिजिकल एक्टिविटी मेंटेन करना बहुत ही ज़रूरी है। इसके लिए आप उनको एक्सरसाइज करवाइए। मॉर्निंग के टाइम बहुत सारी एक्सरसाइज है, प्राणायाम करा सकते हैं उनको, अनुलोम विलोम करवा सकते हैं। तो उनको फिजिकल, उनकी बॉडी को हेल्थ रखने के लिए, उनकी मसल्स को स्ट्रांग रखने के लिए आप उनको एक्सरसाइज ज़रूर करवाएं। और उनको आप सन बाथ भी दे सकते हैं। आप मॉर्निंग में अपने बालकनी में या छत पे आप उनको सन बाथ ज़रूर से ज़रूर दिलाएं। नेक्स्ट पॉइंट है बच्चों को हल्का गुनगुना पानी पिलाने की आदत ज़रूर डालें। बच्चों को हल्का गुनगुना पानी ज़रूर से ज़रूर उनको पिलाएं। दिन में एक या दो बार अगर पॉसिबल हो तो आप उनको पिला सकते हैं। पॉइंट है बच्चों के सोने और जैसा कि पता है बच्चे घर से बाहर नहीं निकल रहे हैं, स्कूल भी बंद है, सब कुछ बंद है, तो बच्चे के सोने और जहाँ खेलने की जगह है वो उनको साफ़ सुथरा ज़रूर रखें। नेक्स्ट पॉइंट है अपने बच्चों को आप ट्रेनिंग दें, जैसे उन्हें हैंड वॉश करना सिखाएं डेली और सोशल डिस्टेंसिंग बना के रखना सिखाएं। और वो घर से अगर बाहर निकल रहे हैं, कहीं भी जा रहे हैं, सामने शॉप है या कुछ भी है, तो प्लीज़ उनको मास्क लगाना ज़रूर सिखाएं। तो बच्चों को ये ट्रेनिंग आपको ज़रूर देनी होगी कि सोशल डिस्टेंसिंग बना के रखें और मास्क ज़रूर लगाएं और हैंड सैनिटाइज थोड़ी थोड़ी देर पे उनको हैंड सैनिटाइज कराने की आदत ज़रूर डालें। है सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट है कि अभी तो जैसा कि लॉकडाउन खुल गया है तो सब ऑफिस जा रहे हैं, बाहर जा रहे हैं। तो सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट है कि प्लीज़ आप जब भी घर में आए अपने बच्चों को किस करने से, उनको हक करने से बचें, क्योंकि आपकी इम्यूनिटी पावर बच्चों की इम्यूनिटी पावर के अकॉर्डिंग बहुत ही स्ट्रांग है। बच्चों की इम्यूनिटी पावर बहुत ही वीक होती है। तो अगर आप कहीं बाहर से आ रहे हैं और अगर मे बी आप इन्फेक्टेड हैं तो आप अपने थ्रू आप अपने बच्चों को फैला सकते हैं। फ़िलहाल अभी इस टाइम के लिए, इस कोरोना काल के लिए बच्चों को हक करने से, बच्चों को किस करने से आप बिल्कुल दूर रहें। और नेक्स्ट पॉइंट है कि आप बाहर से कुछ भी लेके आएँ, कोई भी सामान लेके आएँ, घर का राशन लेके आएँ, सब्जी लेके आएँ, तो प्लीज़ उनको बच्चों से दूर रखें। सबसे पहले उनको अच्छे से सैनिटाइज करें, वॉश करें और उसको तीन चार घंटे के लिए खुले में छोड़ दें ताकि उसको बच्चे टच ना करें। आ, क्योंकि आ, बच्चे घर से बाहर नहीं निकलते तो हम जो बाहर से या तो हम आते हैं, हमारे थ्रू बच्चों को होगा, या तो फिर जो हम घर में कुछ भी सामान लेके आते हैं उसके थ्रू बच्चों को कोविड होने के ज़्यादा चांसेस रहते हैं, बच्चे इससे ज़्यादा इन्फेक्टेड होंगे। लास्ट में सबसे लास्ट पॉइंट है कि आप अपने आस पड़ोस, अपने इलाके में जिस सोसाइटी में आप रह रहे हैं वहाँ पे आप मोनेटाइज करें, देखते रहें कि वहाँ का कोविड पेशेंट का लेवल क्या है, कि लेवल बढ़ रहा है या लेवल घट रहा है, पेशेंट कैसे यहाँ पे आ रहे हैं। क्योंकि अभी लॉकडाउन भी ख़त्म हो गया है तो थोड़ा कोविड के पेशेंट भी कम हो गए हैं, तो बच्चे थोड़ा बहुत बाहर निकलने लगे हैं, अपने बालकनी में खेल रहे हैं, घर से बाहर निकल रहे हैं, स्क्वायर में खेल रहे हैं। तो आप इस चीज़ का बिल्कुल ध्यान रखें कि अगर आपको लगे कि आपके सोसाइटी में या आपके आस पड़ोस पेशेंट की संख्या ज़्यादा बढ़ रहे हैं या कोविड के पेशेंट ज़्यादा बढ़ने लगे हैं, तो आप तुरंत बच्चों को होम क्वारंटाइन कर दें। जो भी लॉकडाउन का नियम है आप बच्चों को पालन करने के लिए। तो ये थे कुछ छोटे छोटे टिप्स जिसके थ्रू आप अपने बच्चों को इस कोविड की तीसरी लहर से बचा सकते हैं और अपने बच्चे का इम्यूनिटी पावर और उनको फिजिकली भी हेल्थ रख सकते हैं। I hope आप सबको वीडियो पसंद आया होगा, तो प्लीज़ वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स में, फैमिली में, दोस्तों को ज़रूर से ज़रूर शेयर करें ताकि उनको भी इससे बेनिफिट हो सके। तब तक।